नमस्ते दोस्तों आज हम बढ़िया से साबू दाना के पापड बनाएंगे जो बिना कुछ डाले ही बहुत जादा अच्छे से फूलता है देखिए कितने बढ़िया से फूल रहा है और फटेगा बिल्कुल नहीं पापड ये देखिए चोगुना फूल रहा है ये पापड आ इसके लिए हमने एक कटोरा साबू दाना ले लिया मतलब 2500 ग्राम ये साबू दाना है इसको दो घंटे पहले भीगो दिया था और अच्छे से फूल गया है फूलाना बहुत जरूरी रहता है साबू दाना को इसको सुबह ही भीगो या था अब पानी उबलने के लिए रख चार नहों इतना पानी लेना है पहले पतला देखिए दिख रहा एकदम लेकिन जब पकने लगता तो पानी बहुत ज्यादा लगता है और इसको एक घंटा पकाना अब इसमें आधी चमस नमक डाल देना है जीरा यूरा कुछ नहीं डालेंगे जीरा डालने से पीला कलर हो जा तो अच्छा नहीं लगता है ऐसे बहुत बढ़िया सफेद सफेद पापड़ बनते हैं अब इसको बीच बीच में चलाते रहना है अभी पानी आपको बहुत ज़्यादा लग रहा लेकिन यह जब पक जाएगा तो पानी बिलकुल बढ़िया हो जाएगा परफेक्ट हो जितना अच्छा पकाएंगे उतना ज्यादा पापड अच्छे से फूलेंगे देखिए गाड़ा होने लगा है इसमें पेसंस रखना रहता है क्योंकि लोगों को लगता है कि थोड़ी देर पका लिया बस हो गया कम पकाएंगे तो पापड धूब में ही फट जाते हैं जैस जब इस तरह से हो जाए तब तक इसको पकाना है अभी आपको यह पतला लग रहा है लेकिन जैसे ही ठंड़ा होगा परफिक्ट हो जाता है और बहुत अच्छे से पकाना है एक घंटे से कम नहीं पकाना है देखिए बड़ी हासा ट्रांस्पारेंट होने लगा है जब यह जाता है तो साबू दाना बड़ी हासा दिखने लगता है और गाड़ा हो जाता है इसको पूरा नहीं ठंड़ा करना है गुनगुने में ही इसको डाल देना है और मोटे ही पापर डालना है क्योंकि सूपने बाद पतला हो जाता है बहुत पतला फैला देंगे तो फिव उच फुल पापड अच्छे लगते हैं, देखिए सूखने लगे हैं, एक दिन की धूप में ही बढ़िया सा पलटने वाले हो जाते हैं, देखिए कितने अच्छे से पलट रहे हैं, बिल्कुल फटा नहीं है पापड, अगर कम पागाएंगे तो फट जाते हैं, चिटक जाते हैं पापड वो पापड अच्छे नहीं रहते हैं तलने में भी अच्छे नहीं रहते हैं और फूलते भी नहीं हैं और टाइट रहते हैं इसमें एक एक दाना फूलता है इस समय धूप बहुत अच्छी हो रही दो दिन की धूप में ही बहुत अच्छे से सूप जाते हैं पापड देखे सूखने लगे हैं पलटने वाले हो चुके हैं पलट दिया हमने और बिल्कुल भी पापड फटा नहीं है बिल्कुल ट्रांस्पारेंट है पापड और बहुत पतले हो चुके हैं पापड जब चुवाएं इसको थोड़ा सा मोटा ही चुवाएं देखे कितने अच्छे पुल रहा हुआ पापड वडियासे दोगना-तिगना हो जा रहा पापड और सारे पापड ऐसे फूलेंगे ये साबु दाना का पापड मिक्स हो चुका है आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो लायक कीजिएगा ये एक बार जरू ट्रै कीजिएगा वीडियो देखन लिल में भीा हो, दो और में होग झाल भी Holy